नमस्कार, PKV maths यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरे प्रिय शिक्षक साथियों, आज हम आपको बिहार शिक्षक बहाली से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। तो चलिए इस VIDEO में हम आपको बताते हैं क्या है पूरी जानकारी। 4 मई 2020 पटना पेज में दिया गया है दैनिक भास्कर। लॉकडाउन खत्म होते ही शुरू होगा शिक्षक नियोजन, यानी शिक्षक नियोजन में एक नई मोड़ आ रही है। क्या है नई जानकारी हम आपको बताते हैं। तैयारी, प्रारंभिक स्कूलों में नब्बे हज़ार सात सौ तिरसठ शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया शुरू करने के लिए हाई कोर्ट में एलपीए दायर करेगी सरकार। यानी सरकार जो बहाली प्रक्रिया रुकी हुई है उसमें एलपीए दायर करी, यानी डबल बेंच में जाने की पूरी संभावना है। चलिए इस VIDEO में हम आपको आगे बताते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में आने वाले घंटे का बटन जरूर दबाइएगा। नेक्स्ट है, कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए स्थगित शिक्षक बहाली प्रक्रिया लॉकडाउन समाप्त होते ही शुरू हो जाएगी। यानी जो शिक्षक बहाली प्रक्रिया रुकी हुई है वह लॉकडाउन समाप्त होते ही शुरू होगी। हाई स्कूलों में छठे चरण की बहाली प्रक्रिया अंतिम चरण में थी, जब कोरोना के कारण स्थगित की गई है। यानी जो हाई स्कूल की भी बहाली स्थगित इस समय है। इस चरण में लगभग दस हजार शिक्षकों की बहाली होनी है। कई जिलों में अभ्यर्थियों की अंतिम सूची तैयार हो चुकी है। इकहत्तर हजार प्रारंभिक स्कूलों में नब्बे हजार सात सौ तिरसठ प्रारंभिक शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया कोरोना संक्रमण से पहले ही 11 फरवरी को स्थगित की गई थी। कारण हाईकोर्ट ने NIOS से 18 माह का डीएलएड उत्तीर्ण को भी नियोजन में शामिल करने के लिए कहा था। यानी पटना हाईकोर्ट ने डीएलएड अभ्यर्थी को भी बहाली में शामिल करने के लिए कहा था। तब शिक्षा विभाग ने एनसीईटी के निर्देश का हवाला दिया था, जिसमें शिक्षक बहाली के लिए अभ्यर्थी का न्यूनतम 2 साल का डीएलएड प्रशिक्षित होना जरूरी है, अनिवार्य है। हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सरकार एलपीए दायर दाखिल करने की तैयारी कर रही थी, तभी लॉकडाउन हो गया है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने बताया है कि लॉकडाउन खत्म होते ही हाई कोर्ट में एलपीए दाखिल कर बहाली प्रक्रिया शुरू करने की अनुमति मांगी जाएगी। इसमें आप देख सकते हैं अररिया डिस्ट्रिक्ट में कक्षा 1 से 5 तक उन्नीस सौ बावन सीट है और कक्षा 6 से 8 तक 971 सीट है। इस तरह से कुल रिक्ति 2923 है। उसी तरह से आपको अररिया में 699 है, औरंगाबाद में 3001 है, बांका में 2803 है, बेगूसराय में 4056 है, भागलपुर में 2012 है, भोजपुर में छब्बीस सौ उनचास है, बक्सर में 1761 है, पूर्वी चंपारण में 3540 है, दरभंगा में बिरासी सौ चौवालीस है, गया में 2502 है। इसी तरह से प्रत्येक राज्य की रिक्ति यहाँ दी गई है। फिर आगे क्या है जानकारी हम आपको बताते हैं, फिर रिक्ति के बारे में हम आपको बताएंगे।
प्रारंभिक स्कूलों में शिक्षक रिक्ति, दरभंगा में सबसे अधिक रिक्ति आठ हज़ार दो सौ चौवालीस है, शिवहर में सबसे कम तीन सौ सैंतीस पद है, मुजफ्फरपुर में चार हज़ार आठ सौ छः, गया में पच्चीस सौ दो, पटना में बाईस सौ बहत्तर और भागलपुर में दो हज़ार बारह रिक्ति है। कक्षा पाँच के लिए सामान्य विषय में छियालीस हज़ार आठ सौ सत्तर पद रिक्त है, उर्दू शिक्षकों के लिए चौदह हज़ार छः सौ बासठ है और बंगला के लिए एक सौ पैंतीस रिक्त है। कक्षा छः से आठ तक की कक्षाओं के लिए गणित और विज्ञान विषय में छः हज़ार नौ सौ उन्नीस, हिंदी में पाँच हज़ार सात सौ चौंतीस, संस्कृत में चार हज़ार चार सौ निन्यानवे, अंग्रेजी में तीन हज़ार छः सौ सतासी, उर्दू में दो हज़ार सात सौ उनचालीस और सामाजिक विज्ञान में दो हज़ार पाँच सौ छत्तीस शिक्षकों की नियुक्ति होनी है। कैंप लगाकर देना है नियोजन पत्र। विभिन्न नियोजन इकाइयों के माध्यम से प्रारंभिक स्कूल में नब्बे हज़ार सात सौ तिरसठ शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया चल रही थी। इसमें कक्षा एक से पाँच तक के लिए तिरसठ हज़ार नौ सौ इक्यावन शिक्षक और कक्षा छः से आठ के लिए छब्बीस हज़ार आठ सौ ग्यारह शिक्षकों का नियोजन होना है। विभिन्न जिलों में पंचायत और प्रखंड स्तर पर मेधा सूची तैयार हो चुकी है, हो चुकी थी। अंतिम मेधा सूची में चयनित अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्रों की जांच के बाद नियोजन पत्र प्रखंड स्तर पर कैंप लगाकर देना है। यानी आप देख रहे हैं क्या कि सरकार क्या करने जा रही है, जो दो साल का मान्यता दिया है, कोर्ट ने बताया था कि NIOS deled को बहाली में शामिल करे, उस पर निर्देश देखिए प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार का कहना है कि लॉकडाउन खत्म होते ही हाई कोर्ट में एलपीए दाखिल कर बहाली प्रक्रिया शुरू करने की अनुमति मांगी जाएगी। यानी बहाली प्रक्रिया शुरू करने की अनुमति मांगी जाएगी। अब वहाँ कोर्ट का क्या रुख होता है उसके बाद यह बहाली प्रक्रिया फिर चालू होगा। तो इसमें हम सभी NIOS deled साथियों को फिर से एक ज़बरदस्त तैयारी करने की ज़रूरत होगी। और इस तरह से कुछ भी up to up to date आता है बिहार शिक्षक बहाली से संबंधित हम आपको देंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में आने वाले घंटी का बटन जरूर दबाइए। वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिए। Thanks for watching video.